हेलो अब्रिवान टॉ ट्रैंट इस सेशन में हम डिसक्वस करेंगे quantitative aptitude से एक topic जो है case let case let को हम case study भी कह सकते हैं और यह data interpretation का एक पार बाना जाता है क्योंकि यहाँ पर questions tax data interpretation के question से काफ़ी similar होता है difference इतना ही होता है कि case let में information हमें raw form में दी जाती है और जैसे हम जानते है data interpretation में information बहुती fine-tuned होती है information हमें tables या graphs या pie charts में दी जाती है लेकिन case let में information होती है paragraph में तो इस paragraph को हमें पढ़कर properly analyze करना होता है दिये गए data को और उसे हम extract करते हैं एक proper form में एक fine-tuned form में जैसे मान लेकि हम paragraph को पढ़कर एक table बना लेते हैं और जैसे एक table बना लेते हैं फिर questions आंसर करना बहुत easy हो जाता है क्योंकि table में information बहुती fine-tuned होगी हमें सिर्फ figures को properly observe करके दिये गए questions को आंसर करना होता है तो case let data interpretation से काफ़ी similar है बस यहाँ पर एक additional step होगा कि हमें data raw form में दिया जाएगा तो उसे analyze करेंगे एक table बनाएंगे और फिर दिये गए questions को आंसर करेंगे तो चलिए देखते है case let से एक example